Hello friends and dear student, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी के चैप्टर नंबर फोर का पार्ट नंबर थ्री। हम लोगों ने इससे पहले दो पार्ट पढ़ चुके हैं। अगर आपने वो दो पार्ट्स नहीं पढ़े हैं, नहीं देखे हैं, तो उसकी वीडियोज़ क्या है प्लेलिस्ट में अपलोड है, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है automated drug dispensing system and devices. तो क्या होता है ऑटोमेटेड ड्रग डिस्पेंसिंग सिस्टम, तो इसको पहले मोटा मोटा समझते हैं, फिर उसके बाद डिटेल में हम लोग इसको पढ़ेंगे। क्या होता है ऑटोमेटिक? तो ऑटोमेटिक ऐसा सिस्टम होता है कि जिसमें आप सिर्फ एक कमांड देते हैं, फिर आगे का काम जो है वो अपने आप होने लग जाता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं ऑटोमेटिक सिस्टम। तो ऐसे ही ड्रग को डिस्पेंस करने का भी एक ऑटोमेटिक सिस्टम होता है कि उसमें आपने कमांड दिया और रोबोट या मशीनें लगी हुई हैं, वो क्या कर रही हैं, फ़ौरन जाके दवा को निकाल के ला रही हैं और आपको दे दे रही हैं। समझ में आ रही बात? और आप पेशेंट को जो जो लेने के लिए आया दवा उसको दे दे रहे हैं। तो ये जो सिस्टम है कि आदमी की जगह पे क्या है मशीन और रोबोट काम करें, उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे समझिए कि ऑटोमेटिक सिस्टम। आप कंप्यूटर लेके बैठे हुए हैं या आप कोई डिवाइस लेके बैठे हुए हैं अपने मोबाइल से और कमांड दे रहे हैं, और आपका जो रोबोट है, जो मशीन सिस्टम लगा हुआ है, वो जा रहा है और आपकी जो अलमारियाँ हैं जहाँ पे या शेल्फ है जहाँ पे दवाई रखी हुई है, वहाँ से दवा निकाल के और ला के आपके क्या है जो काउंटर वहाँ पर डाल दे रहा है। तो ये जो सिस्टम है इसको हम लोग बोलेंगे ऑटोमेटिक डिस्पेंसिंग ड्रग सिस्टम। ठीक, तो अब इसको हम लोग देखते हैं। तो automatic drug dispensing is a pharmacy process. क्योंकि यहाँ पे ड्रग डिस्पेंसिंग है इसलिए हम क्या कहेंगे इसको कि ये फार्मेसी प्रोसेस है। तो automatic drug dispensing is a pharmacy process in which a machine और ए रोबोट, जिसमें क्या होता है कि कोई एक मशीन या कोई रोबोट क्या करता है, फिल्स दी प्रिस्क्रिप्शन। क्या करते हैं वो प्रिस्क्रिप्शन को फिल करते हैं। यानी कोई आदमी प्रिस्क्रिप्शन लेके आया, दवाओं की लिस्ट लेके आया कि ये दवा चाहिए, आपने वो दवाओं के वो आपने क्या किया, उन दवाओं को अपने कंप्यूटर में डाला और कमांड दबाया, तो फ़ौरन जो आपका रोबोट सिस्टम है वो क्या करेगा, जाएगा वहाँ से दवा लेके आ जाएगा। या मान लीजिए ऐसे ही हॉस्पिटल के अंदर कोई फिजिशियन है, डॉक्टर है, उसने आपको चेकअप किया, ठीक है, और उसने कुछ दवाएँ जो आपको देनी थी उसने टाइप किया अपने कंप्यूटर के अंदर और कमांड दबा दिया। अब कहा कि जाके वहाँ से फार्मेसी से ले लीजिए, तो आपको पर्चा लेने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वहीं से वो क्या करेगा, इलेक्ट्रिक माध्यम से उसको क्या किया, भेज दिया फार्मेसी में, और वहाँ पे जाएंगे आप तो दवा निकली हुई है, चूँकि वहाँ पे रोबोटिक सिस्टम उसको कमांड मिल चुका है, वो ला के दवा आपको निकाल के दे देगा। वहाँ पे रोबोट लगा हुआ है, मशीन लगी हुई है, जाएंगे काउंटर पे, वहाँ पे मान लीजिए एक फार्मासिस्ट बैठा होगा, आपको उठाएगा दवा दे देगा। तो ये भी सिस्टम है। तो ये क्या होता है रोबोटिक सिस्टम, इसमें कोई आदमी ना काम करके बल्कि दवा को डिस्पेंस करने का काम कोई मशीन या रोबोट करे, तो उसको हम लोग बोलते हैं ऑटोमेटिक ड्रग डिस्पेंसिंग सिस्टम। ठीक, अब इसके क्या फ़ायदे हैं, हालांकि फ़ायदे पूछे नहीं हैं लेकिन फिर भी हो सकता है कभी क्वेश्चन पूछ ले। तो इससे क्या होता है, reduce pharmacy staff and वर्कलोड, तो इससे क्या होता है, जो फार्मेसी के स्टाफ्स हैं, मान लीजिए पांच स्टाफ रखना पड़ रहा है तो आपने एक रोबोट लगा दिया तो अकेले वो सारे काम कर लेगा। और ये जो मान लीजिए जो जो रोबोट है ना, ये सिर्फ लेके नहीं आता, बल्कि मान लीजिए बहुत सारी दवाएं आपने यहाँ पे रख दी तो उन सबको उनकी जगह पे ला ला के वो रख देता है। इतना उसको मतलब ये जो रोबोट होते हैं उनको मेमोरी में सारी चीज़ें फीड कर दी जाती है, भर दी जाती है कि तुमको क्या क्या काम करना है। तो उसके हिसाब से वो क्या करते हैं कि दवा आपने रख दी बहुत सारी, तो जिसकी जो जगह है वहाँ वहाँ पे लाके उसको वो स्टोर भी कर देते हैं। वो रोबोट इतने मतलब एक्सपर्ट होते हैं, समझिए। ऐसे लगता है कि उनको नूट्रोपिक्स दवाएं जो होती है वो खिला दी जाती हैं ताकि उनका दिमाग तेज़ हो जाए। ठीक। तो दूसरा क्या है, ये फार्मेसी के स्टाफ जो है उनके उनका उनको उनके नंबर को कम कर देता है, यानी फार्मेसी के स्टाफ को क्या है कम रखने की ज़रूरत होती है अगर आप रोबोट या मशीन सिस्टम ये वाला ऑटोमेटिक वाला लगाते हैं। और आदमियों के वर्कलोड क्या है वो कम हो जाता है, यानी बहुत काम नहीं करना पड़ता, अब यहाँ पे सारे काम मशीन कर रहे हैं। दूसरा, प्रोवाइड ऑटोमेटिक इन्वेंट्री फैसिलिटी, और इसमें यह भी क्या होता है ऑटोमेटिक वाले में कि इन्वेंट्री फैसिलिटी हो जाती है। जैसे कि मान लीजिए आपने कमांड प्रिस्क्रिप्शन को क्या किया, टाइप कर लिया और उसको कमांड दबाया तो वो दवा लेने के लिए चला गया। तो ये जो आपने टाइप किया है या कहीं जो फिजिशियन ने आपके पास भेजा है कि ये दवा निकालनी है, तो ये एक जगह स्टोर भी हो जाता है, आपको अलग से रजिस्टर में लिखने की ज़रूरत नहीं। जब चाहेंगे आप उसका क्या करेंगे, प्रिंट आउट निकाल लेंगे। तो यही कह रहे हैं कि वहाँ पर इन्वेंट्री हो जाती है। इन्वेंट्री का मतलब ये होता है आपने कितनी दवाएं मंगाई हैं, कितनी आपने सेल की हैं, किसको बेची हैं, ये सारा जो रिकॉर्ड होता है, डॉक्यूमेंटेशन होता है, उसको हम लोग बोलते हैं इन्वेंट्री मैनेजमेंट। ठीक है, तो वो सारी फैसिलिटी उसके अंदर होती है कि आपको अलग से करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसी में वो हो जाता खुद। ठीक। तीसरा क्या है, it save a lots of time. तो इसकी वजह से क्या होता है, बहुत सारा आदमी का टाइम बच जाता है। फार्मासिस्ट है उसका भी टाइम बचता है और जो पेशेंट आया है दवा लेने के लिए उसका भी क्या है, टाइम बच जाता है। तो दोनों लोगों का इसमें फ़ायदा है, क्योंकि ये जो रोबोट होते हैं बहुत फास्ट काम करते हैं ये। चौथा क्या है, डिक्रीज मिस्टेक, और इसमें मिस्टेक भी बहुत कम होता है। ठीक है, क्योंकि इंसानों को भूलने की दिक्कत होती है, रोबोट जो है जो फीड कर दिया वो भूलेंगे नहीं, वो अपना काम पूरा एकदम एक्यूरेसी के साथ करते हैं। ऐसे ही it provides safety, और इसमें सेफ्टी भी है, चूँकि वो मशीन वगैरह काम कर रही है तो वो उनको कंटामिनेशन तो होता नहीं है, उनको बीमारियां नहीं होती हैं कि वो दूसरे को क्या है दूसरों को बीमारी फैलाएँ वो, तो ये भी इसमें फ़ायदा है। अब इसके डिसएडवांटेज, जो हर एक चीज़ के कुछ फ़ायदे होते हैं तो कुछ नुकसान भी होते हैं, तो इसके कोई भी कुछ नुकसान हैं, कुछ डिसएडवांटेज हैं। तो वो क्या है, it requires extra training and technical knowledge. तो इसके लिए क्या है, एक्स्ट्रा ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, ऐसे ही टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है। दूसरा क्या है, dispensing may be stopped in case of failure of any part of automatic system. ये कह रहे हैं जो ये ऑटोमेटिक सिस्टम है, कंप्यूटर लगा हुआ है आपका, ऐसे ही जो उसका सेंसर है, मान लीजिए जो रोबोट है या मशीन उसका जो सेंसर है या उसके और बहुत सारे अलग अलग पार्ट हैं, अगर कोई एक पार्ट भी क्या है फेल होता है, ख़राब होता है, ब्रेक डाउन होता है, तो पूरा सिस्टम क्या हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, काम आपका नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से क्या काम रुक सकता है अगर कोई भी पार्ट उस सिस्टम का डिस्टर्ब होता है, फेल होता है। और क्या होता है, it requires extra budget and space, और इसके लिए पैसा भी, ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होती है और उसके लिए स्पेस भी चाहिए।
उसके लिए अच्छा खासी जगह भी चाहिए ताकि उसको सेटअप किया जा सके। अब दूसरा एक टॉपिक इसमें कि devices used in automated drug distribution system. तो इसमें ये जो डिवाइसेस हैं इसमें समझिए कि एक मेन रोल क्या है आपके कंप्यूटर का, मास्टर कंप्यूटर, जो क्या है सारी चीज़ों को कनेक्ट करके रखता है और कमांड देता है, तो वो एक मेन डिवाइस है इस पूरे सिस्टम के लिए। और कुछ भी आगे पीछे छोटी मोटी डिवाइसें हो सकती हैं, लेकिन मेन जो डिवाइस होता है आपका वो क्या होगा, कंप्यूटर होगा आपका। तो कुछ डिवाइसेस देख लेते हैं हम लोग जो मतलब हॉस्पिटल के अंदर यूज़ होते हैं। तो एक क्या है, AotomatedDispensingcabinet. क्या है, AotomatedDispensingcabinet. तो ये क्या होता है, it is a computerised medication cabinet या कपबोर्ड। कैबिनेट का मतलब क्या होता है, समझिए अलमारी। कैबिनेट का मतलब क्या होता है, अलमारी। तो ये क्या है, कंप्यूटराइज्ड दवा प्रोवाइड करने वाली, समझ में आ रही है, कंप्यूटराइज्ड दवा को स्टोर और डिस्पेंस करने वाली एक अलमारी है जो ऑटोमेटिक काम करती है। ऑटोमेटिक काम करने का मतलब ये नहीं कि आप उसके सामने गए और आपको ज़रूरत है इस दवा की तो खुद निकाल के दे देगी, बल्कि आपको कुछ कमांड उसमें देने पड़ेंगे। यानी
तो ये ना सेम ए टी एम मशीन की तरह से है, जैसे कि आप ए टी एम मशीन में कुछ कमांड डालते हैं और पैसा आपका निकल जाता है, ऐसे ही आप इसमें दवा का नाम डालते हैं और दवा क्या है बाहर आ जाती है। आपको ये जो छोटे छोटे शेल्फ दिख रहे हैं, ड्रोवर जो है, उसमें क्या है एक लाइट सी जलती है और वो बाहर निकलते हैं, आप दवा ले लेते हैं और वो फिर क्या है अंदर बंद हो जाती है। तो इस तरीके से ये काम करता है।
अब इसके कुछ फीचर्स हैं, तो वो क्या हैं, it provides automatic inventory control. तो ये क्या करता है, ऑटोमेटिक इन्वेंट्री कंट्रोल प्रोवाइड करता है। आप इन्वेंट्री कंट्रोल आप समझ चुके हैं कि कितनी दवाएं इसके अंदर रखी गई हैं, कितनी इसमें से निकाली गई हैं। It provides a drug storage environment. तो इसके अंदर क्या है, एक ड्रग स्टोरेज इन्वायरमेंट होता है कि यानी जो टेम्परेचर चाहिए, कुछ दवाएं ऐसी होती हैं जो लो टेम्परेचर में रखी जाती हैं, कुछ हाई टेम्परेचर में रखी जाती हैं, तो वो भी फैसिलिटी उसके अंदर होती है। ऐसे ही इसके अंदर जो ये कैबिनेट है जिसको AotomatedDispensingcabinet बोलते हैं, ठीक। ऐसे ही it provides safety of drug, इसमें सेफ्टी ऑफ ड्रग है, यानी इसमें भी कंटामिनेशन होने के चांसेस बहुत कम है। ऐसे ही it provides safety of patient via bar code verification. और इसमें क्या पेशेंट को सेफ्टी प्रोवाइड करता है, कैसे कि वाया बार कोड वेरिफिकेशन, यानी जो मेडिसिन उसमें रखी रहती है उसको जब आप उसके स्कैनर के सामने लाते हैं, वो स्कैनर ऐसे दो तरीके के होते हैं, एक मतलब हाथ में लेके ऐसे स्कैन करते हैं, आपने देखा होगा मॉल जो होते हैं उसके अंदर स्कैन करते हैं बार कोड को, तो पूरा प्राइस बता देता है कितने की है। ऐसे ही उस पर बार कोड लगे रहते हैं, उसमें स्कैनर लगा रहता है, मान लीजिए ऐसे स्कैनर लगा हुआ है, इसके सामने लेके आते हैं तो फ़ौरन यहाँ पर स्क्रीन पर दिखा देता है कि ये दवा है, किस काम की है, सारी डिटेल उसका आ जाता है, ठीक। तो इस तरीके से फिर आदमी जो डॉक्टर है जो उसको डिस्पेंस कर रहा है उसको पता चल जाता है बहुत सारे इन्फॉर्मेशन कि मैं जो दवा निकाल रहा हूँ ये वही है कि नहीं है, तो ये सारी चीज़ें, तो इस तरीके से उसकी दवा की वेरिफिकेशन हो जाती है, तो आदमी को क्या है सेफ्टी बढ़ जाती है उससे। ऐसे ही ये क्या फास्ट सर्विस प्रोवाइड करता है, यानी एकदम से आपने कुछ बटन्स दबाए और एकदम से दवा डिस्पेंस हो गई, इस तरीके से टाइम भी बचाता है ये। ऐसे ही it provides an E M R यानी इलेक्ट्रॉनिक मेडिकल रिकॉर्ड। तो ये क्या था, मेडिकल रिकॉर्ड भी प्रोवाइड करता है। जैसे इन्वेंट्री है वही समझ लीजिए कि इसमें पूरा रिकॉर्ड रहता है कितनी दवाएं आपने इसमें से ली है डिस्पे किसी को एडमिनिस्टर करने के लिए।
अब दूसरा जो डिवाइस है जो मतलब ऑटोमेटिक सिस्टम में काम यूज़ होता है और वही समझ लीजिए सबको कंट्रोल करता है, वो क्या है, कंप्यूटर। क्या होता है, computer. Using computer following facilities can be used in hospital. यानी ये कोई कंप्यूटर यूज़ करते हुए आप ये जो कुछ फैसिलिटीज़ हैं आप इनको यूज़ कर सकते हैं किसी हॉस्पिटल के अंदर, यानी अपने काम को और अच्छा बना सकते हैं, ऑटोमेटिक कर सकते हैं या इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से कर सकते हैं। तो पहला क्या है, A D S server system. क्या है, A D S server system. इसको इसका फुल फॉर्म है एक्टिव डायरेक्टरी सिस्टम। तो ये क्या होता है, it is a feature of Microsoft window. जो माइक्रोसॉफ्ट विंडो होता है यानी कंप्यूटर वगैरह के अंदर होता है, तो उसका एक ये फीचर है, एक उसका समझ लीजिए एक प्रोग्राम है, ये एक क्या है, एक प्रोग्राम, एक एप्लीकेशन है। अब इसमें क्या होता है, it allows administrator to handle and manage all the computers and devices are connected connected to this server या network from a single location and other users can use the information and data are provided here. तो इसका क्या मतलब है कि ये एक क्या है, मान लीजिए आपका ये एक कंप्यूटर है, ठीक, ये आपका कंप्यूटर है, इससे कई सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। मान लीजिए इधर कुछ रोबोट जुड़ा हुआ है, ऐसे इधर कंप्यूटर एक लगा हुआ है, एक कंप्यूटर यहाँ पे इस रूम में लगा हुआ है, ऐसे ही मान लीजिए यहाँ पे क्या है प्रिंट आउट मशीन लगी हुई है, ठीक है, और इसमें एक कंप्यूटर यहाँ पे लगा हुआ अलग रूम में, ठीक। ये समझ लीजिए एक ये कंप्यूटर है और इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है या समझ लीजिए एप्लीकेशन है वो इसके अंदर फीड है और इससे सारे कनेक्टेड हैं, ठीक। ये सारे क्या हैं, ये अलग अलग डिवाइसेज और कंप्यूटर कनेक्टेड हैं। मान लीजिए यहाँ पे एक रूम में, वो दूसरे रूम में, वो दूसरे रूम में, अलग अलग रूम में है, लेकिन जो डेटा यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ, मान लीजिए कि मैं एडमिनिस्ट्रेटर हूँ, मैं इसको चला रहा हूँ, हैंडल कर रहा हूँ, मैनेज कर रहा हूँ, तो जो भी डेटा मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ वो सब लोग उसको यूज़ कर सकते हैं अलग अलग जगह से। समझ में आ रही बात? ऐसे ही कि मान लीजिए यहाँ पे मैंने कोई प्रिस्क्रिप्शन लिखा और यहाँ पे ऐड कर दिया और ये आपका फार्मेसी है, ठीक, तो मैंने यहाँ पे प्रिस्क्रिप्शन अपना इंटर कर दिया, तो आप यहाँ पे फार्मेसी में मैं यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पे पहुँच जाएगा और वो फार्मेसी जो फार्मासिस्ट है वो उसको वहाँ से देख सकता है और उसके हिसाब से वो क्या है अब वहाँ पे पता चल जाएगा जो पेशेंट उसका नाम वगैरह सब, तो पेशेंट आएगा वहीं से वो क्या है डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है ड्रग, ठीक है, डिस्पेंस कर सकता है वहीं से ड्रग, वो यहाँ पे पर्ची की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही मान लीजिए कोई एक डॉक्टर है, उसने किसी दूसरे डॉक्टर के पास किसी को रेफ़र किया, तो उसके जो चीज़ें उसने लिख रखी थी कि क्या क्या दिक्कत है, क्या जो कुछ भी है, वो उसको यहीं से वो ट्रांसफ़र कर दिया कर दे रहा है इसके पास। तो अब ये नहीं कि पेशेंट जाके उसको बताएगा कि क्या हुआ नहीं हुआ, यहाँ पे इसने सारी चीज़ें पूछी, उसको लिखा और वहीं से भेज दिया उधर। तो ये समझ रहे हैं ना, एक पूरा नेटवर्क रहता है जो सबको जोड़ के रखता है और कोई एक आदमी या जो भी जिसको भी आप उसका एडमिन बना देंगे, एडमिनिस्ट्रेटर बना देंगे, वो उसको मैनेज कर पाएगा और वहाँ पे इन्फॉर्मेशन क्या करेगा वो फीड कर देगा। तो जितने लोग उससे जुड़े हुए हैं सब उसको क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक फीचर है किसका, कंप्यूटर का। तो ये समझिए कि ऑटोमेटिक यहाँ पे इसने आप प्रिस्क्रिप्शन डाला और वहाँ पे पहुँच गया, तो ये भी एक तरीके का क्या है, ऑटोमेटिक सिस्टम है, ऑटोमेटिक काम करने का तरीका है।
आप अगर यूज़ कर रहे हैं कंप्यूटर तो आप उसके थ्रू ये काम भी कर सकते हैं कि medication administration record, it provides a list of prescription prescribed for each individual patient and list of medication with administration timing and signature of nurse। तो इसके थ्रू क्या होता है, तो ये भी क्या करता है, डाटा को कलेक्ट करके रखता है। तो क्या क्या रखता है ये, तो कितनी दवाएं प्रिस्क्रिप्शन प्रिस्क्राइब्ड की गई हैं, यानी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जो वहाँ पे मान लीजिए कोई हॉस्पिटल है जिसमें सारी दवाएं इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से हो रहा है, डॉक्टर जो हैं वो फिजिशियन जो भी हैं वो क्या कहते हैं कंप्यूटर के थ्रू खुद लिख रहे हैं या किसी दूसरे अपना आदमी रखते हैं उससे लिखवा रहे हैं, या तो फिर ये कि कोई प्रिस्क्रिप्शन लेके गया और फार्मासिस्ट के पास, तो उसने सारे प्रिस्क्रिप्शन को क्या है अपने कंप्यूटर में क्या किया फीड कर ले रहा है। तो जो भी सिस्टम हो, चाहे वो फिजिशियन करे चाहे फार्मासिस्ट करे, तो वो क्या है पूरा एक रिकॉर्ड रखता है किस कितनी इस महीने में क्या प्रिस्क्राइब्ड हुई और किस किसको कौन सी दवा दी गई और किस टाइम दी गई, किस नर्स ने वो दवा क्या है एडमिनिस्टर किया। तो ये सारा रिकॉर्ड क्या होता है, रिकॉर्ड करके रखा जाता है। इसमें एक फैसिलिटी और भी क्या हो सकती है हॉस्पिटल के अंदर कि computerised physician order entry, computerised physician order entry. तो इस, इसमें क्या होता है, it is a clinical information system in which by a physician through computer system an order is placed for dispensing of drug, laboratory test, treatment to a patient। तो ये कह रहे हैं कि ये एक इन्वेंट्री सिस्टम है जो कंप्यूटराइज्ड है। तो यानी जो फिजिशियन है उसके, मान लीजिए मैं फिजिशियन हूँ, मेरे पास कोई पेशेंट आया, मुझे उसके लिए कुछ टेस्ट लिखने हैं, कुछ दवाएं लिखनी हैं, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से टाइप करूँगा और जहाँ पे जिस लेबोरेटरी में जो सा चेकअप होना है वहाँ पे मैं भेज दूँगा। ये पेशेंट वहाँ पहुँचेगा तो उसका नाम बताएगा, अच्छा आपका नंबर पाँचवें नंबर पे यहाँ बैठ जाइए। अब उससे जब नंबर आएगा तो उसको क्या किया है वो टेस्ट कर लिया जाएगा। पेशेंट को कुछ वहाँ पे जाके मतलब बताना नहीं है या कोई पर्ची लेके नहीं जानी है, समझ में आ रहा है। ऐसे ही क्या है डॉक्टर क्या उसके ट्रीटमेंट के लिए दवाएं लिख देगा कि इस पेशेंट को ये जिसका नाम फुला है उसको ये ये दवाएं इस इस टाइम पे चलानी है। तो जहाँ जहाँ पे भी वो रहेगा पेशेंट, मान लीजिए वार्ड नंबर फाइव में उसको रखा गया है, तो वहाँ पे जो नर्स आएगी या जो नर्स आएगा वो क्या करेगा, वहाँ पे देखेगा उस पेशेंट का डेटा और वहीं से उसको क्या ट्रीटमेंट कर सकता है। तो ये क्या करे डॉक्टर इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से क्या अपना ऑर्डर देगा नर्स वगैरह को या जो भी लेबोरेटरी है जो भी टेस्ट है सब कराने के लिए यहाँ से डेटा प्रोवाइड कर देगा। तो ये एक सिस्टम हो सकता है। ऐसे ही इसका फ़ायदा कैसे और उठाया जा सकता है, तो एक है क्लिनिकल डिसीजन सपोर्ट सिस्टम, ठीक है, क्लिनिकल डिसीजन सपोर्ट सिस्टम। तो इसमें क्या होता है, this system provides a real time clinical decision. तो ये जो डॉक्टर है या जो फिजिशियन है उसको एक डिसीजन लेने में ये क्या करता है, हेल्प करता है। और ये नहीं कि बहुत टाइम लगा है तुरंत, यानी मान लीजिए कोई पेशेंट आया तो उसके बीमारियों को देखते हुए फिर फ़ौरन मान लीजिए बीमारी डाली उसने अपने सिस्टम पे, तो ये जो सिस्टम है वो क्या करेगा, ये जो एप्लीकेशन है वो तुरंत उसके लिए बहुत सारी बातें बताएगा। जैसे क्या बताएगा वो कि इस बीमारी में मतलब कौन सी दवा दी जा सकती है, कितने डोज में दी जाएगी, और इसमें कौन सा ये जो ड्रग है इसका किस ड्रग के साथ इंटरेक्शन हो सकता है या किस फूड के साथ इसका इंटरेक्शन हो सकता है। इंटरेक्शन मतलब ये कि दवाओं का टकरा जाना या खाना, कोई दवा खाने के साथ टकरा गई और उल्टा रिएक्शन कर दिया, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन क्या है वो इस एप्लीकेशन के थ्रू इकट्ठे उसको मिल जाती है। अलग ये नहीं कि किताब खोल खोल के देखना पड़ रहा है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं हर वक्त आदमी के दिमाग में नहीं रहती हैं, लेकिन ये जो सिस्टम है उसके दिमाग में तो सब कुछ एकदम फिट रहती है। जैसे आप डालेंगे फ़ौरन आपके सामने खुल के आ जाएगा। ये तो आपको अच्छे से एक्सपीरियंस है, जैसे कि मान लीजिए आप डिक्शनरी देखते हैं, एक वर्ड डालते हैं उससे रिलेटेड सारे वर्ड्स आ जाते हैं। तो ये सिस्टम क्या है वहाँ पर डॉक्टर भी यूज़ कर सकता है। हम लोगों ने दो डिवाइस पढ़ लिए, क्या है, एक हमने पढ़ा था AotomatedDispensingcabinet, एक हम लोगों ने पढ़ा कंप्यूटर, और तीसरा जो डिवाइस यूज़ हो सकता है वो क्या है, रोबोट या रोबोट रोबोटिक डिस्पेंसिंग। तो ये क्या है, तो ये भी एक कंप्यूटराइज सिस्टम होता है। It is a computer controlled automatic dispensing device. जो रोबोट है वो भी तो एक तरीके का डिवाइस ही है, आदमी तो नहीं है, वो डिवाइस है, ठीक। तो इट अब ये क्या कर सकता है, जो डिवाइस है ये रोबोट है, it can store and fills the prescription, it can counts pills. तो ये क्या कर सकता है, प्रिस्क्रिप्शन को फिल कर सकता है, यानी प्रिस्क्रिप्शन कोई आया या उसको क्या, जैसे उसको कमांड दिया गया तो फ़ौरन दवाएं ला के निकाल के रख देगा, ये मतलब होता है फिल करना प्रिस्क्रिप्शन को। ऐसे ही ये क्या काउंट कर सकता है, इस चार सिरप चाहिए आपको खांसी के कफ के, तो वो चार लेके आएगा, जितना आपने कमांड दिया ना उतने ही लेके आएगा, ज़्यादा और कम नहीं लेके आएगा। ऐसे ही वो क्या पिल्स जो है दवाएं हैं उसको काउंट कर सकता है, एम्प्यूल है उसको भी काउंट कर सकता है, ऐसे बॉटल्स हैं उसको काउंट कर सकता है, एक्सेट्रा। और क्या है, इंश्योर करता है कि एक्यूरेसी को, यानी जितना उसको कमांड दिया गया है वो पूरा उसी के अकॉर्डिंग काम करता है, एक्यूरेट। अब इसके इस कुछ एडवांटेज भी होंगे, तो क्या है, रेड्यूस फार्मेसी स्टाफ और pharmacy staff and work workload, ये पढ़ चुके हैं आप पीछे भी। ऐसे ही ये क्या करता है, टाइम बचाता है फार्मासिस्ट का भी और पेशेंट का भी। ऐसे ही सेफ डिस्ट्रीब्यूशन करता है ये, ठीक है। जो इसमें क्या है, सेफ्टी है कि बीमारी एक दूसरे से एक से दूसरे में फैलने के चांसेस नहीं है। ऐसे ही क्या it provides fast service, इसकी जो सर्विस है वो क्या बहुत फास्ट होती है। Can distribute up to twelve prescription, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट की जगह पे आप फिल लगा लीजिए, ठीक है, अच्छा रहेगा। It can fill up to twelve prescription per minute, ये कह रहे हैं कि हर मिनट में ये क्या कम से कम बारह प्रिस्क्रिप्शन फिल कर सकता है। समझ में आ रही? यहाँ तो एक क्या है, एक प्रिस्क्रिप्शन को फिल करने में एक जो वहाँ पे फार्मासिस्ट है उसको पाँच मिनट दस मिनट लग जाते हैं, लेकिन ये क्या कह रहे हैं कि एक मिनट के अंदर बारह प्रिस्क्रिप्शन फिल कर सकता है, यानी बारह लोग दवा लेने के लिए आए तो जैसे कि आपने कमांड दिया तो फ़ौरन लेके आएगा, फिर कमांड दिया तुरंत लेके आएगा, कमांड दिया तुरंत लेके आएगा, तो इतना फास्ट काम करता है। और एक मिनट के अंदर ये पैंतीस सौ दवाओं को ले आके उनकी जगह पे स्टोर कर सकता है। समझ में आ रही बात? एक मिनट के अंदर पैंतीस सौ दवाओं को ले आके वहाँ पे स्टोर कर सकता है। तो इसके फ़ायदे ज़्यादा हैं, नुकसान क्या है, ये नुकसान आप मैंने लिखा नहीं है। आप ये कर सकते हैं कि ये कुछ पैसा ज़्यादा खर्चा होगा इसमें, और दूसरे ये कि अगर मान लीजिए इसका एक सिस्टम इस सिस्टम का कोई एक पार्ट डिस्टर्ब हुआ तो पूरा सिस्टम क्या समझ लीजिए ख़राब हो गया, काम पूरा रुक जाएगा। तो इस तरीके से एक दो आप इसके डिसएडवांटेज लिख सकते हैं, जैसा कि आपने पीछे भी देखा है। तो ये जो टॉपिक था ये कंप्लीट हुआ। फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर ये हमारी कोशिश आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिए ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। Thank you so much for watching.